धौलपुर जिले की दिनभर की खबरें शाम को ही अपने मोबाइल पर देखने तथा जिले की बड़ी घटनाओं का तुरंत अपडेट प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएँ।
धौलपुर जिला हुआ कोरोना मुक्त। देश के 27 कोरोना मुक्त जिलों में बनाई जगह है। धौलपुर जिले वासियों के लिए खुशखबरी है। धौलपुर जिला कोरोना मुक्त हो गया है। साथ ही इसने देश के 27 कोरोना मुक्त जिलों में जगह बनाई है, जो धौलपुर जिले वासियों के लिए गर्व की बात है। कोविड 19 महामारी ने भारत समेत अन्य देशों को संक्रमित किया है, जिससे राजस्थान प्रदेश व धौलपुर जिला भी अछूता नहीं रहा। चूँकि धौलपुर जिले से राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या तीन गुजरता है, इससे अत्यधिक प्रवास की संभावना के चलते जिले में संक्रमण बढ़ने का खतरा रहा। देश में अब तक 27 जिले कोरोना मुक्त घोषित किए गए हैं। राज्य देश में प्रथम स्थान पर रहा है। इसमें से 11 राजस्थान के जिलों में धौलपुर भी शामिल है। धौलपुर जिला कलेक्टर राकेश कुमार जायसवाल ने बताया कि जिले में प्रथम कोविड 19 केस 2 अप्रैल 2020 को चिन्हित हुआ था। उन्होंने बताया कि जिले में अब तक कुल एक लाख बीस हजार आठ सौ चौंसठ सैंपल लिए गए, जिनमें तीन हजार सात सौ इकसठ रोगी संक्रमित पाए गए। अब तक कुल तीन हजार सात सौ अट्ठाईस रोगी स्वस्थ हो चुके हैं व उनतीस रोगियों की मृत्यु हुई है। उन्होंने बताया कि जिले में पॉजिटिविटी दर तीन पॉइंट ग्यारह प्रतिशत, रिकवरी दर निन्यानवे पॉइंट बारह प्रतिशत व मृत्यु दर जीरो पॉइंट सतहत्तर प्रतिशत रही है। धौलपुर जिले के कोरोना मुक्त होने पर जिला कलेक्टर राकेश कुमार जायसवाल ने खुशी जाहिर की है। साथ ही चिकित्सा विभाग सहित जिले वासियों को बधाई दी है। वहीं कलेक्टर ने आमजन से अपील की है कि मास्क लगाएं एवं सामाजिक दूरी की पालना करते हुए सरकार द्वारा समय-समय पर जारी गाइडलाइन की पालना करें। पचगांव के पास निजी बस व ट्रक में आमने सामने की जबरदस्त भिड़ंत, ट्रक के उड़े पर कच्चे, एक युवक की मौत व आधा दर्जन घायल। धौलपुर शहर के सदर थाना क्षेत्र के एनएच 123 पर पचगांव गांव के पास आज अल सुबह निजी बस और ट्रक में आमने सामने की भीषण भिड़ंत हो गई। इस दर्दनाक हादसे में एक युवक की मौके पर ही मौत हो गई, वहीं एक युवती सहित आधा दर्जन से अधिक सवारियां घायल हो गईं। हादसा इतना भीषण था कि ट्रक के बुरी तरह से परखच्चे उड़ गए और हाईवे से नीचे खेतों में जा पलटा। हादसे में बस चालक की गलती मानी जा रही है। माना जा रहा है कि अल सुबह का समय होने के कारण बस चालक को नींद की झपकी आ गई, जिस कारण आमने सामने जबरदस्त भिड़ंत हो गई। घटना से मौके पर चीख पुकार मच गई। स्थानीय ग्रामीण हादसे की खबर सुनकर मौके पर पहुंच गए, जिन्होंने दुर्घटना की सूचना नजदीक पचगांव पुलिस चौकी को दी। मौके पर पहुंची पुलिस ने स्थानीय लोगों की मदद से 108 एम्बुलेंस द्वारा सभी घायलों को जिला अस्पताल धौलपुर के ट्रॉमा सेंटर में भर्ती कराया है। वहीं मृतक के शव को कब्जे में लेकर अस्पताल के शव गृह में रखवा दिया है, जिसका दोपहर में परिजनों की मौजूदगी में पोस्टमार्टम कराकर शव परिजनों को सौंप दिया गया।
जानकारी के मुताबिक एनएच 123 पर पचगांव गाँव के पास जयपुर से ग्वालियर जा रही निजी बस एवं धौलपुर की तरफ से जा रहे ट्रक में आमने सामने की जबरदस्त भीषण भिड़ंत हो गई। एक्सीडेंट का धमाका सुनकर आसपास के ग्रामीण मौके पर पहुँच गए। घटना से बस में चीख पुकार मच गई। आधा दर्जन घायलों में से चार जनों की हालत नाजुक बताई जा रही है। घटना में ट्रक और बस चालक भी गंभीर रूप से घायल हुआ है। हादसे में स्वप्लिप कौशिक पुत्र राजकुमार कौशिक उम्र 23 वर्ष निवासी ग्वालियर की मौत हुई है। बताया जा रहा है कि युवक जयपुर से किसी परीक्षा को देकर आ रहा था। हादसे में 40 वर्षीय राजू पुत्र रामजीलाल निवासी जलेश्वर उत्तर प्रदेश, 30 वर्षीय मुनेश पुत्र किशनलाल निवासी जलेश्वर, 25 वर्षीय राहुल पुत्र हनुमान शाही योगी निवासी दौसा, 18 वर्षीय दर्शना पुत्री सुनील निवासी ग्वालियर, 27 वर्षीय पंकज कुमार घायल हो गए। घायलों में चार जनों की हालत नाजुक बताई जा रही है। पुलिस ने ट्रक और बस को कब्जे में लेकर जाँच शुरू कर दी है।
सुबह करीब साढ़े पाँच बजे सूचना प्राप्त हुई थी। स्टेट हाईवे संख्या एक सौ तैंतीस बी पर सैपऊ बाईपास आदर्श नगर के पास बस और ट्रक में एक्सीडेंट हो गया है। इस पर मौके पहुँचे। यहाँ पर बस में कुछ लोग इंजर्ड थे। इनको 108 एंबुलेंस के ज़रिए हॉस्पिटल भिजवाया। हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया और उनमें से एक व्यक्ति की डेथ हो गई, जिसकी डेड बॉडी मोर्चरी में रखवाई गई है और पोस्टमार्टम कराया जा रहा है।
रीको व तोप तिराहे से निहालगंज थाना पुलिस ने अवैध हथियार सहित दो आरोपियों को किया गिरफ्तार। धौलपुर शहर की निहालगंज थाना पुलिस ने एसपी केसर सिंह शेखावत के निर्देश पर कार्रवाई करते हुए दो अलग अलग स्थानों से दो आरोपियों को गिरफ्तार किया है, जिनके कब्जे से अवैध हथियार जब्त किए गए हैं। निहालगंज थाना प्रभारी बाबूलाल ने बताया कि मुखबिर की सूचना पर शहर के तोप तिराहे एवं रीको एरिया से दो आरोपियों को अवैध देसी कट्टा और जिंदा कारतूस सहित गिरफ्तार किया है, जिनसे पूछताछ की जा रही है। थाना प्रभारी ने बताया कि दीपक पुत्र पप्पू ठाकुर निवासी विजय घाट दिल्ली व मुकेश पुत्र नत्थीलाल निषाद निवासी महात्मानंद की बगीची पुराना शहर धौलपुर को गिरफ्तार किया है, जिनके कब्जे से दो अवैध देसी कट्टा एवं तीन जिंदा कारतूस जब्त किए गए हैं। कार्रवाई करने वाली पुलिस टीम में ASI Thakurdas, head constable Ashok Kumar, constable Jitendra, Shiv Kumar, Rajendra Gurdayal आदि शामिल हैं। बसेड़ी में गौशाला खुलवाने की मांग को लेकर एसडीएम कार्यालय में सौंपा ज्ञापन।
गौ सेवा दल बसेड़ी के कार्यकर्ताओं ने आज उपखंड कार्यालय बसेड़ी में एसडीएम के नाम बसेड़ी में गौशाला खोले जाने को लेकर ज्ञापन सौंपा है। ज्ञापन में बताया गया है कि गाय को माता का दर्जा मिलने के बाद भी गायों पर हो रहे अत्याचारों के चलते उन्हें दर दर की ठोकरें खानी पड़ रही हैं। इसके अलावा इस सर्दी के मौसम में गायों को भूखे प्यासे सड़कों पर भटकना पड़ रहा है। इसके साथ ही यह गौवंश किसानों द्वारा उपजाई गई फसलों को भी बर्बाद कर रही है, जिससे किसानों को भी नुकसान उठाना पड़ रहा है। साथ ही युवाओं ने बताया कि वह पिछले छह माह से घायल गायों की सेवा अपने निजी खर्चे पर कर रही है। युवाओं ने ज्ञापन में बसेड़ी क्षेत्र में जमीन आवंटित कर गायों की समुचित देखभाल व चारे पानी की व्यवस्था सहित गौशाला खुलवाने की मांग की है। इस दौरान संदीप सिंह परमार, युवराज सिंह, देवा, सत्यम, रोहित, लोकेश, सौरभ, कुलदीप सहित कई युवा मौजूद रहे।
सभी युवाओं ने इकट्ठे होकर बसेड़ी एस साहब को ज्ञापन दिया। समथिंग छः महीने से ये सारे युवा गौ सेवा कर रहे हैं। जहाँ भी गाय जख्मी मिलती है, वहाँ अपनी प्राइवेट गौशाला खोल रखी है, वहाँ लाते हैं, उसकी दवाई पट्टी करते हैं। अब इनका सभी का ये मानना है कि एक गौशाला सरकारी तरफ से गौशाला के लिए भूमि आवंटित की जाए और सहायता राशि चारे पानी के लिए दी जाए। ये अपनी जेब से पैसा खर्च के खर्च करके अब तक ये कर रहे हैं।
Shriram college of hotel management की बुलबुल को मिली नामी गिरामी होटल में नौकरी। धौलपुर शहर के सैपुर रोड स्थित लवानिया पैलेस में संचालित Shriram college of hotel management Dholpur की एक छात्रा को देश के नामी गिरामी होटल में नौकरी मिली है, जिस पर कॉलेज स्टाफ ने हर्ष जताया है। कॉलेज के निदेशक गजेंद्र सिंह ने बताया कि हमारी कॉलेज की छात्रा बुलबुल सक्सेना निवासी पुराना शहर धौलपुर को देश के नामी गिरामी होटल अमन ए बाग में नौकरी मिली है, जो न केवल हमारे संस्थान के लिए बड़े हर्ष का विषय है, बल्कि धौलपुर जिले वासियों के लिए भी खुशी की बात है, क्योंकि अमन ए बाग होटल देश के नामी गिरामी होटल में गिना जाता है।
अब मिलेगा आपको खाने का असली स्वाद, क्योंकि आपके शहर धौलपुर में खुल गया है Chaudhary fast food and family restaurant, जहाँ मिलेगा आपको इंडियन खाना, साउथ इंडियन खाना, चाइनीज खाना और नाश्ता एक ही छत के नीचे। नाश्ते में finger chips, bread pakora, paneer pakora, grill tips, paneer finger आदि। साउथ इंडिया खाने में डोसा मसाला, पनीर मसाला, इडली, उत्पम, चाउमीन आदि। इंडियन खाने में मटर पनीर, शाही पनीर, कढ़ाई पनीर, तवा रोटी, तंदूरी रोटी, मिक्सी रोटी, आलू पराठा, लच्छा पराठा, पनीर पराठा आदि।
फैमिली और कपल्स के लिए केबिन सुविधा उपलब्ध। Meeting hall, birthday party, kitty party की भी सुविधा उपलब्ध। एक माह तक खाने पर पाँच प्रतिशत की विशेष छूट। प्रोपराइटर मान सिंह चौधरी। पता दीपा रेडीमेड के बगल में पुरानी सब्जी मंडी, Dholpur.
One touch car bike shampoo से अब अपने वाहनों की धुलाई कीजिए और निरंतर वाहन की चमक को बनाए रखिए, वो भी आपके बजट में। साथ ही हमारे अन्य उत्पाद one touch hand wash, floor cleaner, toilet cleaner, glass cleaner एवं धूप बत्ती भी उपलब्ध है। आज ही घर पर प्राप्त करने के लिए हमारे कस्टमर केयर नंबर बयासी उन्यासी सत्ताईस बारह तैतालीस पर कॉल या व्हाट्सएप के ज़रिए प्रोडक्ट मंगवाएँ। ऑर्डर के दूसरे दिन प्रोडक्ट आपके घर उपलब्ध हो जाएगा। डिस्ट्रीब्यूटरशिप और डीलरशिप के लिए भी संपर्क करें। पता आगरा जगनेर मार्ग, नगला कमाल खेरागढ़, आगरा।
एक इंजेक्शन द्वारा बवासीर जड़ से खत्म, कांच निकलना, भगंदर, फिशर पर स्थायी उपचार, लेजर एवं क्षार शल्य द्वारा। शिविर प्रत्येक माह की 9 एवं 20 तारीख को Ratan Shanti gate house, station road, Dholpur. Doctor A K S Rathore, Mumbai, M D शल्यतंत्र। Mobile number seven double zero double zero two double five zero three nine one six five seven four one six double seven.
Basedi में स्वच्छताग्राही ने किया विरोध तेज, मांगों को लेकर मुख्यमंत्री के नाम सौंपे गए ज्ञापन। बसेड़ी ब्लॉक के सभी स्वच्छताग्राही की बैठक आयोजित हुई। बैठक में सभी सदस्यों ने सरकार के रवैये के खिलाफ नाराज़गी जताते हुए आंदोलन तेज करने का निर्णय लिया। बैठक में बकाया भुगतान शीघ्र करने, नियमित रोज़गार देने, जिसमें उन्होंने सामुदायिक शौचालय के रख रखाव के लिए ज़िम्मेदारी देने सहित विभिन्न मांगों को लेकर मुख्यमंत्री सहित जिला कलेक्टर को ज्ञापन सौंपे जाने का निर्णय लिया। बैठक में अध्यक्ष अजयकांत पाराशर, ब्रजमोहन, नीरज, अनिल, संगीता, प्रीति, संजय, बनवारी, देशराज, वाणी आदि मौजूद रहे। जैन धर्मशाला में महामृत्युंजय एवं काल सर्प कल्याण मंदिर विधान का हुआ आयोजन। राष्ट्रीय संत गणाचार्य श्री विराग सागर जी महाराज के मंगल आशीर्वाद एवं परम पूज्य उच्चारण आचार्य 108 श्री ब्रह्म सागर जी महाराज के मंगल प्रेरणा से संघर्ष भ्रमण मुनि 108 श्री विज्ञ सागर जी महाराज एवं मुनि 108 श्री विनय सागर जी महाराज के पावन सानिध्य में महामृत्युंजय एवं काल सर्प कल्याण मंदिर विधान का आयोजन प्रतिष्ठाचार्य पंडित श्री पवन कुमार जैन मुरैना के द्वारा जैन धर्मशाला धौलपुर में संपन्न हुआ।
मुनि श्री बिग सागर महाराज ने कहा कि परमात्मा से सौदा नहीं, समर्पण करो। उन्होंने आगे कहा कि भगवान आदिनाथ के आने से उनका घर बनने से पूरे विश्व का जगत का कल्याण होगा, जो भूगर्भ से प्राप्त प्रतिमा अतिशयकारी चमत्कारिक प्रतिमा है। प्रतिमा हमारे पूर्वजों की धरोहर है। हमें जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी प्रतिमा को भव्य मंदिर में स्थापित करना है। मुख्य अतिथि नगर परिषद के आयुक्त तो सौरभ जिंदल एवं आर्किटेक्ट नेमी चंद जैन आगरा वाले रहे। सौरभ जिंदल ने अपने उद्बोधन में कहा कि हर्ष का विषय है कि भगवान आदिनाथ का भव्य मंदिर निर्माण होगा। भव्य मंदिर निर्माण से जिले में खुशहाली आएगी। इस अवसर पर निर्माण कमेटी के अध्यक्ष धनेश जैन, कमेटी के प्रदीप जैन, टीकमचंद जैन, सुभाष चंद जैन, नरेश जैन, टामी जैन, गिरीश जैन सहित अन्य समाज जन मौजूद रहे। शास्त्रनगर में सरपंच का सम्मान समारोह आयोजित। धौलपुर जिले के कोलारी इलाके के गांव शास्त्रनगर में सखवारा सरपंच मुकेश रावत का सम्मान समारोह आयोजित किया गया। समारोह के मुख्य अतिथि समाज सेवी पूरन चंद बोहरा रहे। वहीं अध्यक्षता सरपंच मुकेश रावत ने की। इस अवसर पर समाज सेवी पूरन चंद बोहरा ने कहा कि चुनाव जीतने के बाद पार्टी और जाति से ऊपर उठकर विकास कार्य कराने चाहिए, क्योंकि चुनाव जीतने के बाद पार्टी कोई मायने नहीं रखती। जनप्रतिनिधि के लिए सभी जाति और पार्टी के लोग समान होते हैं, इसलिए सभी को साथ लेकर विकास कराना चाहिए। इस मौके पर राम साहे शर्मा, ब्रजनंदन शर्मा, टुंडा राम, भज्जू रावत, किरोरी लाल शर्मा, मोहित शर्मा आदि मौजूद रहे। झोरवाली माता के पास अज्ञात वाहन की टक्कर से दो बाइक सवार सहित तीन घायल। धौलपुर शहर के कोतवाली थाना इलाके के बाड़ी रोड पर झोरवाली माता के पास एक अज्ञात चार पहिया वाहन ने बाइक सवार दो जनों सहित एक अन्य को टक्कर मार दी। इस दुर्घटना में तीन लोग घायल हो गए। जानकारी के मुताबिक राजवीर पुत्र रमेश चंद्र व रामफूल पुत्र सूरजभान निवासी चांदपुर धौलपुर किसी कार्य से धौलपुर आए थे, जहां वे झोर वाली माता के पास स्थित पेट्रोल पंप पर पेट्रोल डलवाकर जैसे ही हाईवे पर आए तो पीछे से एक अज्ञात चार पहिया वाहन ने उनको टक्कर मार दी, जिससे दोनों सड़क पर गिरकर बुरी तरह घायल हो गए। इस दौरान अज्ञात वाहन ने यहां खड़े रामनाथ पुत्र गोमती प्रसाद को भी हड़बड़ाहट के चक्कर में टक्कर मार दी, जिससे वह भी घायल हो गया। घटना की सूचना मिलने पर पुलिस मौके पर पहुंची, जिसने 108 एम्बुलेंस की मदद से तीनों घायलों को इलाज के लिए जिला अस्पताल धौलपुर में भर्ती कराया। बाइक सवार घायलों ने बताया कि टक्कर के बाद हम सड़क पर गिरकर बेहोश हो गए, इसलिए हमें पता नहीं कि टक्कर किस वाहन ने मारी। केवल इतना पता है कि कोई चार पहिया वाहन था। पुलिस टक्कर मारने वाले वाहन की तलाश कर रही है।
रायाखेड़ा के 25 गाँव में स्वच्छ गांव की संकल्पना होगी साकार। रायखेड़ा पंचायत समिति के 15 गांवों का ठोस एवं तरल कचरा प्रबंधन के चयन के बाद अब 10 और गांव चयनित किए गए हैं, जिनमें ग्राम चौहानपुरा, देवदासपुरा, जारह, नाहिला, शामौर, समोना, गुनपुर, चौधरीपुरा, काटरपुरा, कुम्हारपुरा गांव का चयन किया गया है। गांव में ठोस एवं तरल कचरा प्रबंधन की विस्तृत परियोजना जिला कलेक्टर के निर्देशन में केएमएल फाइल एवं डीपीआर वर्ग कार्य पूर्ण किया जाएगा, जिसमें गांव की दशा और दिशा सुधरेगी। विगत दिनों इसी श्रृंखला में गांव चौहानपुरा में सामुदायिक बैठक का आयोजन किया गया, जिसमें जन समुदाय के साथ बैठक की गई, जिसमें सरपंच प्रतिनिधि भूरा सिंह, कनिष्ठ सहायक रामकुमार सिंह, गांव की आंगनबाड़ी कार्यकर्ता, वार्ड पंच आदि उपस्थित रहे। इसी श्रृंखला में गांव देवदास का पुरा ग्राम पंचायत सिंघावली कला में बैठक विद्यालय में आयोजित की गई, जिसमें सहायक अभियंता रामबोल सिंह गुर्जर, स्वच्छता प्रभारी प्रमोद कुमार शर्मा, ब्लॉक कोऑर्डिनेटर महेश दुबे, विद्यालय के संस्था प्रधान राजीव यादव, सरपंच ब्रजमोहन प्रतिनिधि खुशीलाल सचिव जितेंद्र यादव आदि उपस्थित रहे। इसी के साथ आज ग्राम पंचायत एवं ग्राम शामौर में सामुदायिक बैठक एवं कार्यों के चयन के लिए बैठक आयोजित की गई। टाइल्स के मामले में देश की number one company Simpolo tiles का अधिकृत शोरूम अब आपके शहर धौलपुर में भी खुल गया है। अब आपको मनपसंद टाइल्स के लिए आगरा, ग्वालियर या अन्य किसी बड़े शहर जाने की जरूरत नहीं। धौलपुर में ही मिलेगी आपको हर तरह की मनपसंद टाइल्स, फ्लोर की, दीवार की, फ्रंट की, किचन की एवं फर्श की टाइल्स। टाइल्स के अलावा सैनिटरी सामान के भी थोक विक्रेता। इंग्लिश सीट, सादा सीट, वॉश बेसिन, सिंक, नल की टोंटी सहित अन्य सैनिटरी सामान भी उचित रेट पर मिलता है। जिले में पहली बार सिम्पोलो टाइल्स के अधिकृत डीलर जय दुर्गा इंटरप्राइजेज, आनंद नगर के पास, सैपऊ रोड, धौलपुर। प्रोपराइटर कृष्णवीर सिंह उर्फ कल्ला परमार ममोधन वाले। हम देते हैं आपको क्वालिटी की गारंटी और माल की गारंटी। एक बार जरूर पधारें, टाइल्स पसंद आने की 100% गारंटी। दीपावली और नव वर्ष के शुभ अवसर पर विशेष छूट का लाभ उठाएं। Double bed, sofa, dining table, dressing table, marble की डाइनिंग टेबल, कुर्सी टेबल, ऑफिस फर्नीचर, अलमारी, इंदौरी अलमारी आदि शीशम और सागवान का फर्नीचर होलसेल रेट पर खरीदें। आजीवन धुन की गारंटी, माल की गारंटी, क्वालिटी की गारंटी एवं सस्ती कीमत की भी गारंटी। आगरा और ग्वालियर से भी सस्ता, सुंदर और टिकाऊ फर्नीचर। एक बार शोरूम पर जरूर पधारें और विशेष छूट का लाभ उठाएं। फर्नीचर पसंद आने की भी गारंटी। कोरफोम गद्दे के डिस्ट्रीब्यूटर कोरफोम के गद्दे पर भी भारी डिस्काउंट। कोई भी पुराने गद्दे लाओ और नए गद्दे ले जाओ तथा साथ में निश्चित उपहार भी पाओ। पता front line home furniture showroom, value plus building, 132 KB बिजली घर के सामने, Bari road, Dholpur. Proprietor Akash Agarwal. Mobile number आठ दो तीन नौ दो तीन एक एक चार सात।
धौलपुर जिले का सबसे आधुनिक सुविधाओं वाला सुसज्जित एवं सुंदर होटल होटल सुंदरम एवं रेस्टोरेंट्स। यहाँ ठहरने की आरामदायक सुविधा उपलब्ध है। लिफ्ट, रेस्टोरेंट, एसी, लाइट जाने पर जनरेटर की सुविधा, वाईफाई, इंटरकॉम फोन की सुविधा उपलब्ध है। डीलक्स एवं सुपर डीलक्स रूम सस्ती कीमत पर 300 से लेकर 3000 तक के रूम उपलब्ध। अच्छी रूम सर्विस की गारंटी। इसके अलावा हमारे यहाँ सगाई, गोद भराई, शादी, जन्मदिन की party, kitty party, professional meeting करने की सुविधा उपलब्ध। एक बार जरूर पधारें। Hotel Sundaram and restaurant, railway station के पास, Dholpur. Proprietor Hakim Singh, mobile number चौरानवे चौदह तेईस चौरासी बारह।
गुलाबबाग चौराहे पर परिवहन विभाग व यातायात पुलिस ने चलाया पीयूसी और रिफ्लेक्टर अभियान। धौलपुर परिवहन विभाग व यातायात पुलिस धौलपुर द्वारा मनाए जा रहे बत्तीसवें राष्ट्रीय सड़क सुरक्षा माह के अंतर्गत आज गुरुवार को व्यावसायिक वाहनों की पीयूसी चेक की गई। जिनके पास नहीं मिली उनकी मौके पर ही पीयूसी बनाई गई। जिन वाहनों पर रिफ्लेक्टर नहीं लगे हुए थे उन पर रिफ्लेक्टर भी लगाए गए। परिवहन निरीक्षक रामवीर सिंह चौधरी ने कहा कि नो रिफ्लेक्टर नो व्हीकल अभियान पूरे देश में मनाया जा रहा है। ऐसे में जिन व्यावसायिक वाहनों पर रिफ्लेक्टर नहीं लगे हुए हैं उन पर दस हजार रुपये तक का जुर्माना लगाया जा सकता है। हालाँकि फिलहाल इसे लेकर समझाइश अभियान चलाया जा रहा है। परिवहन निरीक्षक श्रीकांत कुमावत ने व्यावसायिक वाहनों की जाँच के दौरान जिन वाहनों की पीयूसी की अवधि समाप्त हो चुकी थी उन वाहनों की मौके पर ही पीयूसी कार्ड बनाकर उन्हें जारी करवाया और हिदायत दी कि निर्धारित समय में पीयूसी करवाते रहें, अन्यथा बिना पीयूसी के वाहन के बीमा की कोई उपयोगिता नहीं रहेगी। यातायात पुलिस की ओर से विनोद कुमार ने टेंपो चालकों से आग्रह किया कि वे चालक के बगल वाली सीट पर सवारियों को न बैठाएँ तथा यातायात पुलिस को व्यवस्थाओं को सुगम व उत्तम बनाने में सहयोग करें। इस अवसर पर समाज सेवी जयंत मोदी व अन्य लोग मौजूद रहे।
बत्तीसवें सड़क सुरक्षा माह के अंतर्गत धौलपुर शहर में अलग अलग जगह अलग अलग program चलाए गए, रिफ्लेक्टर टेप्स लगवाई गई हैं एंड वाहन चालकों को समझाइश की गई है कि वो हेलमेट पहन के चलाएँ, सीट बेल्ट लगा के चलाएँ। आज यहाँ पर मोदी पेट्रोल पंप पे अपना पीयूसीसी का कार्यक्रम है। वाहन चालकों को यहाँ पे रुकवा कर उनके वाहनों का पीयूसीसी निकलवाया जा रहा है और उनको समझाया जा रहा है कि बिना पीयूसीसी सर्टिफिकेट के वाहन का संचालन ना करें। अगर अदरवाइज़ आगे ये माह कंटिन्यू है, इसके अंदर इन्फोर्समेंट की कार्रवाई भी की जाएगी।
कैथरी सरपंच की मांग के बाद लोगों के बिजली बिल हुए कम, निगम ने गलत थमा दिए थे बिजली बिल। धौलपुर जिले के सैपू इलाके की ग्राम पंचायत कैथरी में विद्युत निगम के कर्मचारियों द्वारा गलत मीटर रीडिंग अंकित कर देने के कारण कुछ लोगों के बिजली बिल अधिक आ गए थे। इस पर परेशान लोग ग्राम पंचायत के सरपंच अजयकांत शर्मा के पास पहुंचे, जिस पर सरपंच ने विद्युत निगम के एईएन को समस्या के संबंध में शिकायती पत्र सौंपा तथा विद्युत निगम धौलपुर के एसई से फोन पर बात कर समस्या से अवगत कराया। सरपंच अजयकांत शर्मा ने बताया कि मेरी मांग के बाद विद्युत निगम अधिकारियों की ओर से दोबारा लाइनमैन को मौके पर भेजकर मीटर रीडिंग की जांच कराई गई, जिसमें रीडिंग कम मिली। इस पर लोगों के बिजली बिल पहले की अपेक्षा काफी कम हो गए हैं, जबकि पहले गलत बिल थमा दिए थे। सरपंच ने बताया कि गांव की गरीब महिला हरदेवी को इक्यावन सौ रुपये का बिजली बिल थमा दिया था। जांच में उसका बिल एक सौ इक्यानवे रुपये पाया गया है। सरपंच के प्रयासों से इस समस्या का समाधान होने पर ग्रामीणों ने सरपंच का आभार जताया। ऋषिकेश भारद्वाज धौलपुर जिला अध्यक्ष व देवेंद्र शर्मा बने district director. Anti corruption foundation of India के स्टेट डायरेक्टर एम के झा व state coordinator doctor D R Tyagi की अनुशंसा पर फाउंडेशन के राष्ट्रीय अध्यक्ष नरेंद्र ने ऋषिकेश भारद्वाज को धौलपुर जिला अध्यक्ष पद पर नियुक्त किया है। वहीं देवेंद्र शर्मा को धौलपुर जिले का डिस्ट्रिक्ट डायरेक्टर नियुक्त किया गया है। इनकी नियुक्ति पर स्टेट पर्यवेक्षक झम्मनलाल तिवारी, भगवती प्रसाद शर्मा, योगेश यादव, आरपी सिंह, रमेश चंद्र शर्मा, अमित उपाध्याय, सुनील रावत, आदित्य झा आदि ने खुशी व्यक्त की है।
आप देख रहे हैं फर्स्ट ट्रैक समाचार पत्र का social media bulletin. Registration number R A J H I N oblique दो हज़ार दस ऑब्लिक तैंतीस नौ सौ पंद्रह।